सबी को जय भीम जय मुल्या से सबी को शुपकामनाई देती हूँ कि यह पार्टी आज हमने लॉंच किये है और इसके बारे में बताने के लिए हमारे जो राष्ट्य अद्धिक्षे है माने नहीं यह बीडी बोर्कर सर इनको मैं यहां आमंत्रित करती हूँ साथियो एक बहुत बड़ी रिस्पांसिबिलिटी आप लोगोंने मुझ पर सोपी है और मैं आप से वादा करता हूँ मैं आप से सभी से वादा करता हूँ कि जिस भैलू सिस्टम पर हमने अब तक काम किया उसी ढग से आगे हम काम करते रहेंगे साथियो जो सुशियो पॉलिटिकल सिचुएशन इस देश में आज प्रिवेल कर रही है सुशियो इकनॉमिक सिचुएशन सामाजिक जीवन में गैर बराबरिया सिर्फ नहीं बनी ही नहीं रही है पर वो बढ़ भी रही है अन्या अत्याचार की केसेश बढ़ रहे है ये बहुत बार हमारे लोगों को ये आपस में लडाने के लिए भी ब्रैमनिकल फोर्सेश कर रहे है इस चीज का आपने ध्यान रखना चाहिए आप जब फिल्ड में जाएंगे तो आप लोगों को ये बताने की कोशिश करेंगे कि बैकवर्ड क्लासेश के लोग ही शेडूल का शेडूल ट्राइब के उपर अन्या करते हैं ऐसा ऐसा बताने की कोशिश करेंगे और आप लोगों में रिफ्ट डालने की कोशिश करेंगे साथियों इस हाउस में हम जो भी है वो सभी मूल निवासी है और हमारी फाइट जो है उन लोगों के खिलाप में होगी जो इस देश से कही से आए हम लोगों के हक और अधिकार उन्होंने चीने और पिछले साड़े तीन हज़ार सालों से हमारी हालत इतनी खस्ता की है डाक्तर बाबा साब अमबेट कर ही वो व्यक्ति है उन्होंने इसको भलिबाती समझा और इन लोगों के अधिकारों के लिए नाइन्टी सिक्स्टीन से अपना अंदोलन शुरू किया चारी साल अथक परिश्रम किया और अल्टीमेटली कॉंस्टिटुएंट असेम्बली में चून कर आए बाबा साब को वो कंस्टिटुएंट असेम्बली में चून कर ना आए इसके लिए कांग्रेस ने पुर्जोर प्रयास किया है उसका एक लंबा इत्यास है मुझे वो सबकी जानकारी है और अभी वो बताने के लिए समय की थोड़ी पाबंदी है लेकिन जब मैं आंदोलन लेके पॉलिटिकल आंदोलन लेके निकलूंगा और जहां जहां भी देश में जाऊंगा आपको पूरी उसके बारे में मैं जानकारी दूँगा ताकि कांग्रेस ने हमारे साथ क्या किया ब्रयामनिकल पार्टीस ब्रयामनिकल फोर्सेस कांग्रेस में रहे है कांग्रेस ये ब्रयामनिकल पार्टी है ये बाबा साबने बोल दिया था हमारे लोगों को अभी ऐसा लगता है कि सिर्फ BJP ब्रामनिकल पार्टी आईसा नहीं है बोत हार ब्रामनिकल पार्टीज और दोनों पावर स्वाप कर रहे हैं इस चीज़ को समझिये वो एक दुसरे के हाथ में पावर देने का कारेकरम कर रहे है और हरियाना में इसका ताजा उधारन रहा जब अडवानी ने उधर ये स्टेटमेंट दिया था कि अगर आप बीजेपी को ओट नहीं करते तो कांगरेस को ओट करिए इससे आप समझ सकते हो कि ये मिल जुल के हमारे उपर राज करना चाहते है और कोई भी मूल निवासी बहुजन समाज की पार्टी को भारत वर्ष में पनपने नहीं देना चाहते हैं तो इसलिए साथियों हमारी जो प्राइमरी रिस्पॉंसिबिलिटी है ये दोनों पार्टियों को द्वस्त करना और अपने समाज को उनको अधिकार किया है कहा है हमारे अधिकार जिन अधिकारों की बात हम करते हैं वो अधिकार कहा है वो अधिकार सविधान में हैं और सविधान में भी मैंने पढ़ा मैं सविधान का स्टूडन्ट नहीं हूँ लेकिन आंदोलन की दृस्टी से जब ने जब मैंने सविधान को देखा तो मेरे दृस्टी से सविधान सिर्फ और सिर्फ फंडामेंटल राइट से और डायरेक्टिव प्रिंसिपल से और नहीं है और जो कुछ भी उसमें है वो है जो मुलभूत अधिकार बाबा साहब ने हम लोगों के लिए लिखके रखे इस देश के हरनागरिक के लिए लिखके रखे उसमें सिर्फ मुल्निवासी बहुजन सम दर्वाज ही नहीं आता उस्में इस देश का हरनागरिक आता है और वो हरनागरिक को उसके अधिकार उसमें दिये हैं फंडामेंटल राइट्स में और वो उनके फंडामेंटल राइट्स की प्रोटेक्शन करने की रिस्पॉंसिपिलिटी सव्विधान ने स्टेट पर लगाई हुई है राज्यकरतों पर लगाई हुई है पिछले 67 साल से वो इस देश पर राज कर रहे है और दुख की बात यह है कि स्टेट इज वालेटिंग दराइट साफ दा पीपल यह सबसे दुख की बात है मतलब स्टेट की जो ड्यूटी लगाई है कि इनके अधिकार को प्रोटेक्ट करना आपकी जिम्मेवारी है वो उनके रैट्स का हनन कर रहा है रिजर्वेशन के बारे में आपको बता यहा गया है यहां से और यह बाकी जो मैं मेकानिसम है बोल रहा हूँ कहीँ के लिए अधिकारों का प्रोटेक्शन करने के लिए लेजिसलेचर बनाई है इसलिए बोल ओ, वो मेकानिसम है वो कहीं भी लिखा होगा कौनसे भी पार्ग में लिखा होगा उनको यह कहा है कि इनके हित में कानून बना जो भी कानून बन रहे इन मज़ॉरिटी समाज के इस मुल्निवासी बहुजर समाज के हित में बनाने के बजाय है मुठी बार लोगों के हित में बनाए जाते हैं और इस समाज के खिलाप बनाए जाते है So this is how the state is violating the constitution दूसरी बात एक्जिक्यूटिव बनाई जो कानून बनाए गए पजजल को बनाते नहीं लेकिन उनकी मजबूरिया है किसने किया उन्हें मजबूर बाबा साहब ने सब्विधान में हमारे अधिकार प्रोटेक करके ये समग्र लोग जो हमारे अधिकार रोक कर रखे है उनको मजबूर किया और उस मजबूरी के तहट वो कभी कभी हमारे हीत में कुछ कानून बना लेते हैं लेकिन जो एक्जिक्टिव है इस देश की एक्जिक्टिव मश्री जो है वो हमारे अधिकार हमें ना मिले इसके लिए निरंतर काम करती रहीती है and all those post and positions are occupied by the Brahminical forces and more so by Brahmins इस लिए भी हमारी खस्थालत है और भावा साहब ने ये कहा है अगर आप पुना पैक पढ़ते हो तो पुना पैक में ये कहा है कि एड्मिस्ट्रेशन इस मोर इंपोर्टन उन्हों लिखा है वाँ क्योंकि अल्टिमेटली राज्यकरता क्या बनाते है उसका अमल कोण कैसा कर रहा है ये ज्यादा मैटर करता है क्योंकि अल्टिमेटली ग्रास रूट में लोगों को अगर अधिकार उनके चाहिए तो अमल करने वाली मिशनरी बहुत माइना रखती है उन्हों लोगों ने भी हमारे अधिकार रोक के रखे तीसरी इस्टिटुशन जो बनाई वो है जुडिशियरी और जुडिशियरी हमारे साथ क्या कर रही है ये आप सब को पता है इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि ये राइट्स के लिए हम अपनी लड़ाई लड़ेंगे दूसरी इंपोर्टन बात मैंने जो कहा कि जो कॉंस्टिटुशन का हाथ है वो फंडामेंटल राइट्स और डिरेक्टिव प्रिंसिपल्स है इस डिरेक्टिव प्रिंसिपल्स इस डाइरेक्ट्ट्ट्व प्रिंसिपल्स के तहत सवविदान डाइरेक्ट कर रहा है रज्यकरताओं को कि आपने इन लोगों के हीत में नितिया बनानी चाहिए जो नितिया इस देश में आर्थिक नितिया बनाई जा रही है वह सभी नितिया हम लोगों के खिलाप में बनाई जा रही है और इसलिए आप देखेंगे वो रिजर्वेशन का मसला हो वो वो स्कॉलर्शिप्स के मसले हो वो एजुकेशन से सम्मंदित जो नितिया होनी चाहिए जिसके बारे में मैं अभी जाजा विस्तार से नहीं बताऊंगा प्राइवेटाइजेशन हो मतलब तोटली कॉंस्टिटुशन को उन्होंने अल्मोस्ट कच्रे की पेटी में डाले जैसा कर दिया है उन्होंने इसलिए हमारी ये रिस्पॉंस लिए है कि इस सरकार को उनको हमने मजबूर कर देना चाहिए कि या तो ये जो अधिकार सविधान में दिये गए है जो नितिया उससे सुसंगत बननी चाहिए अगर आप वो नहीं बनाते तो आपको ये खुर्शिया खाली कर देनी चाहिए इसके लिए हमको लड़ना होगा मैं ज़्यादा आपका समय नहीं लेते हुए साथियो हम क्या प्रोग्राम अनफोल करने वाले है इसके बारे में थोड़ा सब्सक्राइब मैं आपको बता दू हम जो मिजॉरिटी मूल निवासी बहुजन समाज का तपका है जिसमें शिडूल कास्ट है शिडूल ट्राइब है बेक्वेड क्लासेस है और इन में से जो समय समय पे हम भिन्न भिन्न धर्मों में गए ब्रामनों की बदमाशी से गए उन सब को जो उनके कॉंस्टिटूशनल राइट्स है वो दिलाने के लिए हम काम करेंगे एक जो मैनारिटी जी स्पेशली है उनको प्रोटेक्शन दिया है सवीधान ने और एक जगा बाबा साहब ने ये कहा मिजारिटी रूल इजे रूल बाइ फ्लुक मतलब जो लोग मिजारिटी का इस्तेवाल समाज को समाज को तोड़ने के लिए कर रहे है तो बाबा साहब ने ये कहा है इज दी डूटी आप दी मिजारिटी तो प्रोटेक्शन दी माइनारिटी जिन दी कांट्री and they are not supposed to do certain things ये ये लिखा है ये लिखा है उसमें बाबा साबने वो किताब मेरे बैग में पढ़ा हुआ है वो लिखा है they are not supposed to do certain things लेकिन जीजधंग से हमारे Muslim भाईव के साथ जो वह वहार कर रहे इसके बारे में भी तो हम उनके अधिकारों के लिए भी हम आपने निटिया बनाएंगे तीसरी जो इंपोर्टन बात है जो आप देख रहे हैं इस देश में फार्मर्स मर रहे हैं वो आकड़े कैसे आ रहे हैं फार्मर्स मर रहे हैं अब उसको जरा उनकी अभी ये दिश में जात इतनी मतलब खतरनाक है कि वो कोल है वो फार्मर्स उसमें जरा देख लेना कितने ठाकूर मर गए उसमें जरा देख लेना कितने बनिये मर गए और उसमें ये भी देखना कि कितने ब्रामन मर गए farmers के नाम पर हमारी लोगों को अगतल हमारी लोगों को आत्म हत्या करने पड़ रही क्यों करने पड़री त्योग्णी देश की जो फार्म सेक्टर में जो नितिया बनानी चाहिए मतलब उनको एक industrial industries का दर्जाद इन्दस्रिट को protect करती है सरकार लेकिन फार्म सेक्टर को प्रोटेक्ट नहीं करती और हम जो ज़्यादा मात्रा में हैं हम इस देश की जनता 70% लोग आज भी अग्रिकल्चर पर निर्भर है अग्रिकल्चर मतलब लैंडलेस लेबरर्स और मार्जिनल फार्मर्स और अधा फार्मर्स तो ये जो सेक्टर है इस सेक्टर में जो मतलब मनी फ्लो होना चाहिए देश की उसकी ट्रेजरी से जो पैसा इस दिशा में डालना चाहिए वो नहीं डाल रहे हम उसके लिए आंगलन करेंगे पिछले जब से मुझे समझ आई है और बामसे मतलब मैं जो एंट्री की थी वो देखा कि वो शहरों में पूरी जो परपट्टियों में मैं घुमते रहता हूँ देखा या तो वहाँ शिडूल कास के लोग है वहाँ शिडूल ट्राइब के लोग है वहाँ backward classes के लोग है और minorities के लोग है और एक दूसरे से वो जो परपटी मतलब जो article 21 में right to life जो दिया है और उसकी व्याक्था सुप्रिम कोट ने की ये कोट में बैटके काग जो की वो किया, काई के लिए किया right to life, right to dignified life ज़रा सुप्रिम कोट के जजेस उदर जाके देखे क्या हो रहा है उनको रहने के लिए घर नहीं है पीने के लिए पानी नहीं है electricity नहीं है medical की सुभी राये नहीं है तो ये जो directive principles of state policy में state ने इस धंके ultimately आर्थिक नितिया बनानी चाहिए जिससे ultimately इस देश में economic equality established हो ऐसा मेरा कहले आर्टिकल 38 या 39 में लिख के रखा है बट slowly slowly equality होने की बज़े है मतलब इतनी ज़्यादा गहिराई inequality इस देश में लाई है इन लोगों ने इसे दर्शाता है कि ये जो लोग है ये लोग ये ऐसा नहीं करना चाहते और ये इसलिए नहीं करना चाहते कि उनका और हमारा embilical card जुड़ा हुआ नहीं है अगर वो हमारे लोग होते अगर किसी मा के बच्चे को दर्द होता है अगर तकलीब होती है तो मा को दर्द होता है वो अगर यहां के होते तो शायद हमारे बारे में भी उनको दुक दर्द होता उनको नहीं होता इसका मतलब इनहें हमारे कल्यान ये राज्य कल्यानकारी राज्य बजरूर है लेगिन ultimately राज्य अपने आप में कुछ नहीं करता राज्य में जो लोग हैं वो करते हैं तो लोगों की स्वास्थ वेवस्था के लिए हम अपना प्लान ड्रा करेंगे. लोगों के खान पान में उनको रिस्पेक्टेबल लाइप जीने के लिए उनका अर्णिंग का सोर्स बनाने के लिए हम काम करेंगे. तीसरा important area है कि these governments are not in a position to generate the employment बहुत बड़ी problem है यूट्स की और इसमें जैसे मैंने अभी थोड़े देर पहले इधर सुना हमारे कुछ साथियों को तो वो हमारी नौकरी चली जाएगी और फिर जो recommendations आते है ये जो चल रहा है इस देश में अगर आप लोग इसके खिलाब में आवाज नहीं उठाएंगे हम तो उठाएंगे ये पॉलिटिकल पार्टी लेकिन आप लोगों का मैं संपुर्न साथ सायोग चाहतो साथियोग और आपके साथ सायोग से हम इनको डस्ट बिन तक ले करेंगे और हम उस वकत तक काम करेंगे अपने समाज के हित्मे जब तक इस समाज को उनके constitutional rights दिलाने में हम कामयाब नहीं होंगे मेरा ख्याल है इतना कुछ कही कर मैं अपने बात समाप्त करता हूँ जय भीम जय मुल्यमासी और नए साल के लिए आपको सब को शूब कामना है देते हुए मैं अपने बात समाप्त करता हूँ जय भीम जय मुल्यमासी अजय मढ जिय मुल्यमासी पलकिण तख सिकिरे आही आव्पत